नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका हमारे online YouTube platform crazy GK trick पर। मैं हूं दिनेश साहू और आज का वीडियो लेक्चर बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो लेक्चर में हम indian geography के अंतर्गत एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक को डिस्कस करेंगे। टॉपिक का नाम है पश्चिमी घाट या फिर western ghat. किसी भी एग्जाम के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण टॉपिक होता है और अक्सर हमें यहाँ से एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। चाहे आप वनडे एग्जाम्स की बात कर लीजिए, एसएससी, रेलवे या फिर कोई और वनडे एग्जाम हो, या फिर आप किसी स्टेट पीसीएस की बात कर लीजिए या फिर यूपीएससी की बात कर लीजिए, हर एक एग्जाम में यहाँ से हमें काफ़ी क्वेश्चन देखने को मिलते हैं क्योंकि बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से काफ़ी महत्वपूर्ण क्षेत्र है, मानसून के हिसाब से महत्वपूर्ण क्षेत्र है। यहाँ पर एवरग्रीन फॉरेस्ट हमें देखने को मिलते हैं, बहुत सारे नेशनल पार्क हमें देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ बहुत सारी रिवर्स का सोर्स है western ghat. तो बहुत ही महत्वपूर्ण है ये ज्योग्राफी के दृष्टिकोण से, इंडिया की फिजिकल ज्योग्राफी के दृष्टिकोण से। तो डिटेल में आज हम इसकी मैपिंग को डिस्कस करेंगे, एक एक चीज हम यहाँ पर बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो वीडियो लेक्चर को आप अंत तक जरूर देखिए। चलिए टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले थोड़ा सा मैं आपको अपडेट देना चाहूंगा। यदि आप मुझसे लाइव ज्योग्राफी पढ़ना चाहते हैं तो आप प्ले स्टोर से हमारी Root एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर बिल्कुल मेरा लाइव बैच चल रहा है फॉर सिविल सर्विसेज। आप किसी भी स्टेट पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं या फिर यूपीएससी की तैयारी करने की सोच रहे हैं, है ना, तो ये हमारी सिविल सर्विसेज, ये जो हमारा बैच है सिविल सर्विसेज का एक फाउंडेशन बैच है, ठीक है, तो आप इसको अवेल कर सकते हैं और मेरे साथ लाइव ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको मेरे रिकॉर्डेड ज्योग्राफी के बैचेस भी मिल जाएंगे, तो वहां पर आप मेरे साथ जुड़ करके ज्योग्राफी पढ़ सकते हैं, ठीक है। चलिए, तो पश्चिमी घाट सबसे पहले हम थोड़ा सा मैप में देख लेते हैं कि आखिर जो पश्चिमी घाट है ये कहां पर हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये हमारा भारत का आपको नक्शा दिखाई दे रहा है, भारत का आपको मैप दिखाई दे रहा है, ठीक है। और भारत में यदि आप देखोगे तो ये वाला जो भारत का रीजन है, ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे अरावली से लेकर के, ठीक है, ये वाला जो पूरा रीजन है, ये वाला जो पूरा रीजन है, ठीक है, यहाँ पर भी कुछ आप रीजन ले लेंगे, कुछ ये रीजन यहाँ पर आप ले लेंगे। तो ये जो मैंने मार्किंग की है यहाँ पर, ठीक है, ये काठियावाड़ पूरा, ये यहाँ पर ये अरावली रेंज है, ठीक है, ये वाली पूरी जो मैंने मार्किंग की है, साथ ही साथ यहाँ पर मेघालय प्लेट्यू, इसको हम बोलते हैं प्रायद्वीपीय पठार। क्या बोलते हैं इसको हम? इसको हम बोलते हैं प्रायद्वीपीय पठार, या फिर इसको हम बोलते हैं पेनिनसुलर प्लेट्यू, ठीक है। और पेनिनसुलर प्लेट्यू जो आप ये देख रहे हैं, तो इसके जो ये दोनों किनारे हैं, इसके जो ये दोनों किनारे हैं, यहां पर और यहां पर, इस प्रकार से इसके दोनों किनारों पर आपको यहां पर कुछ पर्वत टाइप के कगार देखने को मिलते हैं, या फिर आप अभी ऐसे ही समझिए कि ये पर्वत देखने को मिलते हैं प्रायद्वीपीय पठार के दोनों किनारों पर, ठीक है। एक यहां पर आपको पर्वत देखने को मिलता है, इसी को आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं, जिसको हम बोलते हैं पश्चिमी घाट या फिर western ghat इसको हम बोलते हैं, ठीक है। प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिमी किनारे पर एक हमें माउंटेन देखने को मिलता है पूरा। आप देखेंगे यहाँ ताप्ती नदी के मुहाने से लेकर के लास्ट में कन्याकुमारी तक, इसी को हम बोलते हैं पश्चिमी घाट पर्वत या फिर पश्चिमी घाट। पूर्व में आप देखेंगे तो आपको पूर्वी घाट पर्वत देखने को मिलता है। मतलब प्रायद्वीपीय पठार की पूर्वी और पश्चिमी सीमा का निर्धारण करते हैं पूर्वी घाट पर्वत और पश्चिमी घाट पर्वत। तो आज के लेक्चर में हम इसी पश्चिमी घाट पर्वत को पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो इसकी आपको थोड़ा सा लोकेशन समझ में आ गई होगी कि आज हम क्या पढ़ने वाले हैं। चलिए तो नेक्स्ट मैप की ओर चलते हैं हम यहाँ पर, ठीक है। अब हमें इंडिया के पूरे मैप की जरूरत नहीं है, तो सिर्फ हम यहाँ पर प्रायद्वीपीय भारत का ही यहाँ पर हम मैप बनाएंगे, ठीक है। यहाँ पर ये इस प्रकार से हमारे प्रायद्वीपीय भारत का मैप है, क्लियर है। यहां पर आप देखते होंगे कि सतपुड़ा रेंज से एक नदी निकलती है जिसको हम बोलते हैं ताप्ती नदी या फिर तापी नदी, है ना। बैतूल मुल्तई सतपुड़ा रेंज है, वहां पर बैतूल एक जिला है मध्य प्रदेश में, वहां पर ही मुल्तई से ताप्ती या फिर तापी नदी निकलती है जो कि पश्चिम की ओर बहती है और यहाँ पर आप देख रहे हैं खंबात की खाड़ी में जाकर के अपना जल गिराती है, जो कि अरब सागर का ही पार्ट है, है ना। यहां से western ghat पर्वत स्टार्ट होता है इस प्रकार से, और दक्षिण में कैप कैमोरिन, यहां पर क्या है, कैप कैमोरिन या फिर कन्याकुमारी, कन्याकुमारी, ठीक है। तो जो western ghat पर्वत है ये ताप्ती नदी के मुहाने से लेकर के दक्षिण में कैप कैमोरिन तक पूरा सतत अवस्था में, ठीक है, कंटिन्यूअस कंटिन्यूअस है ये, ठीक है, बिल्कुल स्टार्ट होता है और दक्षिण में ही समाप्त होता है। बीच में आपको कुछ हम दर्रे भी डिस्कस करेंगे, बीच में आपको कुछ गैप भी देखने को मिलते हैं, दर्रे भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। अब सबसे पहली बात, एक बात आपको याद रखना है, भारत की जो सबसे लॉन्गेस्ट, सबसे लंबी जो माउंटेन रेंज है वो कौन सी है, हिमालय, ठीक है। आपने पढ़ा होगा भारत की सबसे लंबी माउंटेन रेंज है हिमालय, लगभग 2400 किलोमीटर लेंथ में ये फैली हुई है। ग्रेटर हिमालय आपने सुना होगा ना, ग्रेटर हिमालय, हिमालय के भी बहुत सारे पार्ट हैं, ग्रेटर है, मिडिल है, शिवालिक है, ईस्टर्न हिल्स हैं, ठीक है। तो जो ग्रेटर हिमालय मेन रेंज है जो हिमालय की, ये लगभग 2400 किलोमीटर लेंथ में फैली हुई है, ठीक है। उसके बाद जो सेकेंड लॉन्गेस्ट लेक है वो है western ghat, जो आज के लेक्चर में हम पढ़ रहे हैं, ये लगभग 1600, ये लगभग 1600 किलोमीटर लेंथ में फैली हुई है, ताप्ती नदी के मुहाने से लेकर के दक्षिण में कन्याकुमारी तक पूरा ये western ghat, मतलब ये जो हमारा प्रायद्वीपीय पठार है इसके पश्चिमी किनारे को पूरा ये कवर करता है, ठीक है। अब थोड़ा सा और आप समझ लीजिए कि इसका जो ये पूर्वी क्षेत्र आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, ये पूरा पठारी क्षेत्र है बच्चों, है ना, पूरा प्रायद्वीपीय पठार का हिस्सा है। यहाँ पर इस रीजन में आप देखेंगे, है ना, थोड़ा आपको मैपिंग जरूरी है, इस रीजन में आप देखेंगे आपको महाराष्ट्र का पठार देखने को मिलेगा, महाराष्ट्र पठार या फिर जिसको हम दक्कन ट्रैप बोलते हैं, ठीक है।
यहाँ कर्नाटक में आपको कर्नाटक का पठार देखने को मिलेगा, ठीक है। यहाँ पर इस रीजन में आप देखेंगे, है ना, तो आंध्रा का पठार, तेलंगाना का पठार आपको देखने को मिलेगा, रॉयल सीमा का पठार आपको देखने को मिलेगा। फिर कभी हम डिटेल में प्रायद्वीपीय पठार में जितने भी महत्वपूर्ण पठार है उनको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। फिलहाल अभी हम क्या पढ़ रहे हैं, फिलहाल अभी हम पश्चिमी घाट पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसके पूरा उत्तर में आपको प्रायद्वीपीय पठार में अलग अलग पठार देखने को मिलेंगे और पश्चिम में जो आप देख रहे हैं इस रीजन में, है ना, ये यहां पर आपको पश्चिमी तटीय मैदान, पश्चिमी तटीय मैदान देखने को मिलते हैं, वेस्टर्न कोस्ट देखने को मिलते हैं। मतलब इसी पश्चिमी घाट से जो नदियां निकलती हैं उनके द्वारा ही इन मैदानों का निर्माण किया गया है। तो बहुत ही संकीर्ण, सकरा, पतला सा मैदान देखने को मिलता है। और यहाँ पर फिर क्या है, तो यहाँ पर फिर अरब सागर, अरेबियन सी हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो आई थिंक आपको western ghat के बारे में समझ में आ गया होगा कि western ghat क्या है, कहाँ पर स्थित है, सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी, है ना। अब जो ये पठार है, ये western ghat है, यहाँ ईस्टर्न घाट है, तो ये सभी प्रायद्वीपीय पठार का ही हिस्सा है। जब हम भारत का भौगोलिक विभाजन पढ़ते हैं, भौतिक विभाजन पढ़ते हैं, फिजिकल फीचर पढ़ते हैं, तो मुख्यतः हम अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी छह फिजिकल फीचर पढ़ते हैं, जैसे कि उत्तर में हिमालय रेंज, फिर उत्तर का विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार, कोस्टल प्लेन जो भारत में आइलैंड है, इसके अलावा मरुस्थलीय प्रदेश है ना। तो इसमें से ये जो जितनी सारी चीजें हैं, मैदान को छोड़ दीजिए, तो प्राय प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत ही western ghat और ईस्टर्न घाट भी आ जाते हैं, ठीक है। तो ये प्रायद्वीपीय पठार के अंतर्गत ही हम पढ़ते हैं, ठीक है। तो इतनी चीजें आपको याद रखना है। ताप्ती नदी के मुहाने से लेकर के दक्षिण में कन्याकुमारी तक है, 2400 हिमालय के बाद सेकंड लॉन्गेस्ट रेंज है, ठीक है। और कहां पर स्थित है, तो प्रायद्वीपीय पठार के पश्चिमी किनारे में आपको देखने को मिलता है, ठीक है। चलिए आगे हम और इसकी महत्वपूर्ण बातें डिस्कस करते हैं। अब हम इसका महत्वपूर्ण जो पॉइंट है वो है निर्माण, ठीक है। इसका आखिर फॉर्मेशन कैसे हुआ है, ठीक है, इसका फॉर्मेशन हम पढ़ लेते हैं। देखिए इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ है बच्चों, तो जब हमारी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई है ना, आपको पता होगा जो हमारी इंडियन प्लेट है या फिर प्रायद्वीपीय भारत है, ये प्राचीनतम गोंडवाना लैंड का हिस्सा थे, है ना, आपको पता होगा वो सारी चीजें। ये आज से करीब 25 से 20 करोड़ वर्ष पहले हमारी जो पूरी अर्थ है इस पर एक ही सुपर कॉन्टिनेंट था, पेंजिया, ठीक है। फिर 20 से 15 करोड़ वर्ष पहले ये दो भागों में टूटा, ऊपर वाले को अंगारा लैंड बोला गया, है ना, अंगारा लैंड, और नीचे वाले को बोला गया गोंडवाना लैंड, ठीक है। और इसी गोंडवाना लैंड में हमारा इंडिया प्रायद्वीपीय भारत स्थित था। समय के साथ ये उत्तर पूर्व की ओर मूव करता हुआ यहाँ पर यूरेशियन प्लेट से टकराया और फिर हिमालय की उत्पत्ति हुई। ये सब आपने पढ़ा होगा, हिमालय के फॉर्मेशन में कई बार मैं आपको पढ़ा चुका हूं, ठीक है। तो <clears throat> जब हमारा ये इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई या फिर यूरेशियन प्लेट से हमारी इंडियन प्लेट की टक्कर हुई, ठीक है, तो उसके बाद क्या हुआ थोड़ा सा आप समझिए।
एक मिनट, ये हमारा कुछ पश्चिमी घाट इस प्रकार से है, ठीक है, पश्चिमी घाट कुछ हमारा इस प्रकार से है, ठीक है। अब ये वाला जो हिस्सा था, जब हमारी इंडियन प्लेट, ठीक है, ये हमारी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई है ना, ये हमारी इंडियन प्लेट है और ये यूरेशियन प्लेट है। जब इनकी टक्कर हुई लगभग 15 करोड़ वर्ष पहले, इसकी जब सॉरी 15 करोड़ बोल रहा हूँ, लगभग 5.5 करोड़ वर्ष पहले जब इसकी टक्कर हुई है ना, उसी टाइम लग टक्कर के आसपास लगभग 5.5 करोड़ वर्ष पूर्व, तो यहां पर एक दरार थी, ठीक है, प्रायद्वीपीय पठार जो है यहाँ पर एक दरार थी, और जब हमारी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई तो ये जो दरार फॉल्ट वाला हिस्सा था ये नीचे खिसक गया है ना, और कुछ इस प्रकार से संरचना बन गई। ये हमारा प्रायद्वीपीय पठार हो गया और ये वाला जो हिस्सा था ये नीचे फंस गया है ना। यहाँ पर आपको वर्तमान में अरब सागर देखने को मिलता है। क्या देखने को मिलता है? अरब सागर आपको वर्तमान में यहाँ पर देखने को मिलता है। अब इसको यहां से आप देखेंगे, फिर धीरे धीरे समय के साथ यहाँ पर मैदानों का निर्माण हो गया, ठीक है। अब यहां से आप देखेंगे तो ये बिल्कुल खड़ा पर्वत आपको दिखाई देगा, है ना, मतलब कुछ इस प्रकार की संरचना आपको यहाँ पर दिखाई देती है। यहां पर खड़े होकर आप देखेंगे तो पूरा आपको क्या दिखेगा कि ये पर्वत है, क्या है? पर्वत है, माउंटेन है। लेकिन यहां से उसका ढाल उतना तीव्र नहीं है, यहां से इसका ढाल काफी तीव्र देखने को मिलेगा, लेकिन यहां से इसका स्लोप आपको ज्यादा तीव्र स्टीप देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से western ghat का निर्माण हुआ है। जब हमारी इंडियन प्लेट यूरेशियन प्लेट से टकराई तो करीब 5.5 करोड़ वर्ष पूर्व जो western ghat है, है ना, जहां पर पश्चिमी घाट पर्वत देखने को मिलता है, तो यहाँ पर एक दरार थी, एक फॉल्ट पड़ा और ये वाला जो हिस्सा है इस प्लेट का नीचे धंस गया। यहाँ पर अरब सागर का कहीं पानी का मतलब यहाँ पर पानी आ गया इस क्षेत्र में जहां पर प्लेट ये नीचे गई थी, ठीक है, और समय के साथ यहाँ पर ये western ghat का निर्माण हुआ। तो इस प्रकार से जो ये western ghat है इसका फॉर्मेशन हुआ है, निर्माण हुआ है, आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अब इसको हम बोलेंगे क्या, तो ये कगार है। क्या है? कगार है या फिर स्कार्पमेंट है, स्कार्पमेंट है, ठीक है, पर्वत नहीं है, इसको हम कगार बोलते हैं या फिर स्कार्पमेंट बोलते हैं। अब यदि आप प्रायद्वीपीय भारत की संरचना को देखेंगे, है ना, प्रायद्वीपीय भारत की कुछ संरचना को देखेंगे तो यहां पर आप देखेंगे, यहां पर आपको विंध्य माउंटेन देखने को मिलता है, है ना, जो कि हमारी प्रायद्वीपीय भारत की एक प्रकार से बॉर्डर को निर्धारित करता है। यहाँ पे विंध्य पर्वत है। यहां पर आपको पश्चिमी घाट, western ghat देखने को मिलता है और ये ईस्टर्न घाट देखने को मिलते हैं। तो ये कहीं ना कहीं कगार का ही एग्जाम्पल है, है ना। western ghat हो गया, यहाँ विंध्य पर्वत हो गया, यहाँ पर ईस्टर्न घाट हो गया, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे प्रायद्वीपीय पठार के प्रायद्वीपीय भारत के कगार का एग्जाम्पल है ना। विंध्य पर्वत भी कगार है, कगार का एग्जाम्पल है, एस्कार्पमेंट है। इसी प्रकार से western ghat भी क्या है, कगार है, एस्कार्पमेंट है, ठीक है। तो ये बात आपको याद रखना है कि इंडियन प्लेट जब यूरेशियन प्लेट से टकराई तो इसका कुछ हिस्सा western ghat का नीचे धंस गया, वहां पर अरब सागर का विकास हो गया और वहां से उस प्रकार से western ghat की उत्पत्ति हुई, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका निर्माण हुआ है, ठीक है। <clears throat> अब इसकी हम कंप्लीट एक बार मैपिंग समझते हैं कि कौन-कौन सी चीजें यहाँ पर कहाँ-कहाँ पर हैं और कैसे इसका मतलब क्या-क्या चीजें एग्जाम के दृष्टिकोण से यहाँ पर महत्वपूर्ण है, ठीक है। चलिए, तो सबसे पहले यहाँ पर हम एक प्रायद्वीपीय भारत का इस प्रकार से यहाँ पर हम मैप बनाते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर आप ताप्ती नदी बना लीजिए, ये ताप्ती नदी हो गई और यहाँ पर कन्याकुमारी, कन्याकुमारी, ठीक है। इस प्रकार से आपको ये western ghat बनाना है। यहां पर आपको एक पर्वत देखने को मिलेगा, यहाँ पर एक मिनट रुकिएगा, यहाँ पर आपको एक पर्वत देखने को मिलेगा जिसको हम बोलते हैं नीलगिरी, ठीक है। और यहां पर आपको इस प्रकार से इसको बोलते हैं पूर्वी घाट, पूर्वी घाट, ठीक है। बात समझ में आ गई। ये पश्चिमी घाट पर्वत है, पूरा सतत अवस्था में कंटिन्यूअस है, ठीक है। ये यहां से ताप्ती नदी के मुहाने से लेकर के कन्याकुमारी तक। पूर्वी घाट पर्वत को देखोगे तो ये असतत अवस्था में है या फिर डिसकंटिन्यू है, मतलब अलग-अलग हिल्स देखने को मिलेंगे, एक पहाड़ी इधर है, एक पहाड़ी इधर है, तो कटा छटा है ये बीच से। क्यों? क्योंकि आपको पता होगा जो हमारा प्रायद्वीपीय भारत का स्लोप है वो कुछ इस प्रकार से है, ठीक है, इस प्रकार से। यहां पर आप देखेंगे अरब सागर हो गया, ठीक है, यहां पर ये बंगाल की खाड़ी हो गई, ठीक है, ये हो गया western ghat, ये हो गया ईस्टर्न घाट और ये हमारा हो गया प्रायद्वीपीय पठार। ये क्या हो गया? प्रायद्वीपीय पठार या फिर पेनिनसुलर प्लेटू। अब जो प्रायद्वीपीय पठार का ढाल है ये किस ओर है? ये पूर्व की ओर है या फिर ईस्ट की ओर है। यही रीजन है कि जितनी भी बड़ी बड़ी नदियां आप प्रायद्वीपीय पठार के देखेंगे, सभी जो भी western ghat से निकलती हैं और भी जो प्रायद्वीपीय पठार से निकलती हैं <coughs> वो सभी कहाँ जाती हैं? पूर्व की ओर जाती हैं। फॉर एग्जाम्पल गोदावरी देख लीजिए, ठीक है, कृष्णा देख लीजिए, कावेरी देख लीजिए, महानदी देख लीजिए, स्वर्ण रेखा देख लीजिए, और भी इसकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरी हैं, ये कुछ मैंने मेन नदी बताई है। तो जितनी भी नदियों को आप देखेंगे सभी नदी पूर्व की ओर ही जाती हैं। इसका रीजन क्या है कि पूर्वी जो प्रायद्वीपीय पठार है उसका स्लोप किस ओर है? पूर्व की ओर है। और इन नदियों ने समय के साथ ईस्टर्न घाट का क्या किया है? बीच से क्षरण किया है, अपरदन किया है। यही कारण है कि ईस्टर्न घाट यहाँ पर डिसकंटिन्यू हमें दिखाई देता है, ठीक है। और सारी नदियां पूर्व की ओर क्यों प्रवाहित होती हैं? क्योंकि प्रायद्वीपीय पठार का स्लोप या फिर ढाल ही कहां पर है? पूर्व की ओर है, ईस्ट की ओर है।
ठीक है। तो ये सारे जो कंसेप्ट वाली चीजें मैंने आपको बताई हैं, यहाँ से सिविल सर्विसेज जैसे एग्जाम में बहुत क्वेश्चन बनते हैं, तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। जो जो भी मैंने आपको बताया, इसका फॉर्मेशन कैसे हुआ, इसको स्कार्पमेंट क्यों बोलते हैं, <clears throat> यहाँ से सारी नदियां निकलती हैं वो आ, पूर्व की ओर ही क्यों जाती हैं, ठीक है, क्योंकि ढाल पूर्व की ओर है। इसके अलावा कुछ नदियां पश्चिम की ओर भी बहती हैं यहाँ से, जैसे मांडवी हो गई, जुआरी हो गई, पेरियार हो गई, पाम्बा हो गई, शरावती हो गई, यहाँ पर शरावती बहती है, ठीक है, शरावती बहती है। तो जितनी भी ये छोटी छोटी नदियां हैं जो अरब सागर में गिरती हैं, ठीक है, तो ये western ghat से निकलती हैं, ठीक है, पश्चिमी घाट पर्वत के पश्चिमी साइड से निकलती हैं कहीं ना कहीं, और कहाँ अरेबियन सी में जाकर के गिरती हैं, ठीक है। अब एक रीजन और समझिए कि यहाँ से जो भी नदियां निकलती हैं वो अरब सागर में जो भी गिरती हैं, तो ये क्या बनती बनाती हैं, ये एस्चुरी का निर्माण करती हैं, एस्चुरी या फिर जिसको हम बोलते हैं ज्वार नदमुख, ज्वार नदमुख का निर्माण करती हैं। जबकि जो नदियां पूर्व की ओर जाती हैं ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। अब ऐसा क्यों है? तो एस्चुरी का मतलब क्या होता है, जब नदी अपने मुहाने पर जाएगी, ठीक है, ये नदी है, ये कोई सागर है, है ना, ये समुद्र है। अब ये नदी क्या था, जो भी अपने साथ अवसाद लाई थी उसको समुद्र के अंदर ही डिपॉजिट कर देती है, और सागर में जो लहरें चलती हैं, तरंगें चलती हैं, वो उस अवसाद को अपने साथ और गहराई में ले जाती हैं, है ना। मतलब मुहाने पर ये अवसादों को छोड़ती नहीं है, डायरेक्ट महासागर सागर में ही छोड़ती हैं, ठीक है। जिससे क्या होगा, यहाँ पर जो भी सागर पाए जाएंगे, कोस्ट पाए जाएंगे, वहां पर गहराई अच्छी पाई जाएगी, और यही रीजन है कि यहाँ पर पोर्ट, नेचुरल पोर्ट भी अच्छे डेवलप होते हैं, ठीक है। जबकि डेल्टा में क्या होता है, नदियां स्टार्टिंग से ही, चूंकि यहाँ तक आते आते, है ना, बंगाल की खाड़ी में मुहाने तक आते आते उनकी स्पीड, उनका वेग काफी कम हो जाता है, नदी प्रौढ़ावस्था में आ जाती है और इस प्रकार से छोटी छोटी धाराओं में इस प्रकार से बढ़ती जाती है और यहाँ पर अपने द्वारा लाए हुए अवसादों को भी छोड़ती जाती है, जिससे एक बहुत बड़ी संरचना बन जाती है जिसको हम डेल्टा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? डेल्टा बोलते हैं। कई बार हम डिस्कस कर चुके हैं। तो याद रखिएगा कि जो पश्चिमी घाट से पूर्व की ओर बहने वाली नदियां हैं या फिर प्रायद्वीपीय भारत की जो पूर्व की ओर बहने वाली नदियां हैं, अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं, ये सभी डेल्टा का निर्माण करती हैं। जबकि पश्चिमी घाट पर्वत से जो <clears throat> पश्चिम की ओर नदियां बहती हैं ये एस्चुरी का निर्माण करती हैं। अब एस्चुरी का निर्माण करने का एक और रीजन क्या है, क्योंकि ये अपने मुहाने में जब जा रही हैं, समुद्र से जब ये मिल रही हैं, तो इनका वेग कम नहीं हो रहा है, ठीक है। डेल्टा कब नदियां बनाएंगी, जब वो अपने मुहाने पर काफी स्लो हो जाएंगी, स्लोप काफी कम हो जाएगा, ठीक है, तो वो छोटी छोटी वितरिकाओं में बढ़ जाएगी और अवसादों को छोड़ देगी, उससे डेल्टा बनता है। लेकिन यहाँ पर क्या हो रहा है कि <clears throat> western ghat से नदी निकली, बहुत कम दूरी उसने तय की, जब बहुत कम दूरी वो तय करेगी, ठीक है, तो अपने साथ अवसादों का जो डेन्यूडेशन की क्रिया है, अपक्षय अपरदन, वो भी कम करेगी, वेदरिंग इरोजन कम करेगी। जब अपने साथ अवसाद कम मतलब अवसाद को जब कम काटेगी भी तो उसका डिपोजिशन भी कम करेगी। साथ ही साथ यहाँ पर western ghat में आप देखेंगे वर्षा भी ज्यादा होती है, <clears throat> तो इन नदियों में कहीं ना कहीं पानी की अधिकता भी होती है, ठीक है। और एक और रीजन क्या है कि western ghat से ये नदियां निकलती हैं, बहुत कम दूरी तय करके डायरेक्ट महासागर में गिर जाती हैं, अरब सागर में गिर जाती हैं, ठीक है। तो ये सारे रीजन है कि यहाँ की नदियां एस्चुरी का निर्माण करती हैं और वहां जाने वाली नदियां डेल्टा का निर्माण करती हैं। तो ये सारे सिविल सर्विसेज के दृष्टिकोण से कंसेप्चुअल चीजें थी, ये आपको याद रखना है, ठीक है। अब फाइनली वन डे और सिविल सर्विसेज के हिसाब से हम इसकी महत्वपूर्ण मैपिंग को हम देख लेते हैं कि कौन-कौन सी माउंटेन पीक्स कहाँ पर हैं और कौन-कौन सी चीजें यहाँ पर कहाँ पर हैं, ठीक है। चलिए सबसे पहले हम इसकी मैपिंग के अंतर्गत, ठीक है, यहां पर सबसे पहले हम महाराष्ट्र प्लेट्यू में हम देख लेते हैं। अब इसको आप ऐसा भी समझ सकते हैं कि यहाँ गोवा से 16 डिग्री जो अक्षांश गुजरती है इसको दो भागों में डिवाइड करती है ना, नदर्न western ghat और सदर्न western ghat, ऐसा आप समझ सकते हैं। कई जगह तीन भागों में भी डिवाइड करता है, आप कुछ भी कर सकते हैं, तीन भागों में बांट लीजिए, दो भागों में बांट लीजिए, पढ़ना हमें सब कुछ ही है यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ से ताप्ती नदी गई। यहाँ पर सबसे पहले आपको देखना है एक महत्वपूर्ण माउंटेन पीक है, ठीक है, यहाँ पर जिसको हम बोलते हैं कालसूबाई। कालसूबाई 1646 मीटर इसकी ऊंचाई है। सबसे इंपॉर्टेंट मैपिंग है कहां पर, कालसूबाई। कहां पर स्थित है ये? <clears throat> ये महाराष्ट्र का पठार, महाराष्ट्र वाले रीजन है, ठीक है। महाराष्ट्र प्लेट्यू की सबसे ऊंची चोटी है, या फिर नदर्न western ghat की है ना, उत्तरी western ghat की सबसे ऊंची चोटी है कालसूबाई, ठीक है। western ghat का ही हिस्सा है, याद रखना है। इसके अलावा महाराष्ट्र के पठार की भी सबसे ऊंची चोटी है कालसूबाई, इसकी हाइट भी याद रखना, कई बार यहां से एग्जाम में क्वेश्चन आता है, ठीक है, ये बात आपको याद रखना। अब यहां पर ही आप देखेंगे कालसूबाई के यहाँ पर नीचे साइड आप यहाँ पर देखेंगे, <clears throat> यहाँ पर, यहाँ पर आपको मुंबई देखने को मिलेगा, ठीक है, मैदानी क्षेत्र है, पश्चिमी घाट के पश्चिमी क्षेत्र में मुंबई देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके अलावा यहाँ पर आपको नासिक देखने को मिलेगा, ठीक है, नासिक देखने को मिलेगा, और यहाँ पर आपको पुणे देखने को मिलेगा, पुणे देखने को मिलेगा, ठीक है। तीन महत्वपूर्ण चीज आप इसको मेंशन करिएगा, यहाँ मुंबई हो गया, नासिक हो गया, पुणे हो गया, ठीक है। अब यहां पर दो आपको पास याद रखने हैं, एक पास यहां पर है, ठीक है, एक पास यहां पर है और एक पास यहां पर है। पास मतलब दर्रा, दर्रा क्या होता है, जैसे मान लीजिए पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है, ये पूरा पर्वतीय क्षेत्र है, ठीक है, इस प्रकार से पर्वतीय क्षेत्र है।
एक शहर यहाँ पर है, मतलब एक शहर इसके साइड है और एक साइड उसके अपोजिट साइड है, ठीक है। अब यहाँ से वहाँ जाने के लिए क्या है, कोई पर्वत है तो उसको पार करना पड़ेगा। तो ऐसे ही पर्वतों के बीच में कुछ प्राकृतिक मार्ग होते हैं इस प्रकार से, है ना, इसको क्रॉस करने के लिए प्राकृतिक मार्ग होते हैं जिनको हम दर्रा बोलते हैं, ठीक है। ये प्राकृतिक एक मार्ग है यहाँ से उस साइड जाने के लिए, ठीक है, तो इसको हम बोलते हैं दर्रा या फिर दर्रे। तो इसी प्रकार से यहाँ पर कुछ दर्रे हैं। एक पहला जो ये दर्रा है इसको हम बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं थाल घाट। क्या बोलते हैं इसको? हम बोलते हैं थाल घाट, ठीक है। और एक दर्रा यहां पर है, इसको हम बोलते हैं भोर घाट, ठीक है। थाल घाट जो है ये मुंबई और नासिक को कनेक्ट करता है। इसके अलावा जो भोर घाट है ये मुंबई और पुणे को कनेक्ट करता है। बात समझ में आई? थाल घाट मुंबई नासिक को जोड़ता है और भोर भोर घाट मुंबई और पुणे को आपस में जोड़ता है, ठीक है। जो नासिक और पुणे है ये पश्चिमी घाट के पूर्वी छोर पूर्व पूर्व में देखने को मिलेंगे और जो मुंबई है ये पश्चिमी घाट के पश्चिम में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो ये दो दर्रे बहुत महत्वपूर्ण है, इनकी मैपिंग बहुत महत्वपूर्ण है, ये आपको याद रखना है। मल्टीपल टाइम्स यहाँ से क्वेश्चन आया है, ठीक है। क्या डिस्कस किया? सबसे पहले हमने यहाँ पर कालसुबाई डिस्कस की, नदर्न western ghat की सबसे ऊंची चोटी। इसके अलावा नदर्न western ghat को हम सह्याद्री के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, सह्याद्री। अब देखिए सह्याद्री कभी कभी पूरे पश्चिमी घाट को भी बोल दिया जाता है या फिर सिर्फ इसके नदर्न वाले पार्ट को बोल दिया जाता है, तो ये दोनों टर्म में यूज करते हैं सह्याद्री पर्वत। तो western ghat का मतलब ही <clears throat> सह्याद्री है, या फिर और अच्छे से आप बोलना चाहे तो जो नदर्न western ghat है इसको हम सह्याद्री के नाम से जानते हैं, ठीक है। तो इतने इतनी मैपिंग क्लियर हो गई, ये महाराष्ट्र के पठार में इतना याद रखना है। इसके अलावा यहाँ पर एक और है <clears throat> महाबलेश्वर, <coughs> सॉरी महाबलेश्वर है ना। यहां से आपको पता है कृष्णा नदी निकलती है, ठीक है, महाबलेश्वर से। तो महाबलेश्वर एक और महत्वपूर्ण यहाँ पर पीक है, तो ये बात आपको याद रखना। त्र्यंबकेश्वर भी यहाँ पर देखने को मिलेगा जहां से गोदावरी नदी निकलती है। तो फिलहाल आपको ये तीन चार चीजें याद रखना है, कालसुबाई हो गया, <clears throat> नासिक हो गया, पुणे हो गया, ठीक है। कुछ चीजें और हैं वो भी मैं आपको डिस्कस करा देता हूँ, ठीक है। अभी हम महाराष्ट्र वाला रीजन डिस्कस कर रहे हैं सिर्फ, ठीक है, कौन सा? महाराष्ट्र वाला रीजन ही हम डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर महाराष्ट्र वाला हम रीजन डिस्कस कर रहे हैं। अब यहाँ पर कुछ अन्य महत्वपूर्ण चीजें हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पर ताप्ती नदी बहती है, ठीक है। ये कौन सी नदी है? ताप्ती है। तो ताप्ती के ही यहाँ पर आपको एक रेंज देखने को मिलेगी जिसको हम बोलते हैं अजंता रेंज, ठीक है, अजंता। ताप्ती नदी जो है ये भ्रंश घाटी में बहती है, रिफ्ट वैली में बहती है, सतपुड़ा और अजंता के बीच में। जैसे कि नर्मदा विंध्य और सतपुड़ा के बीच में बहती है, उसी प्रकार से ताप्ती सतपुड़ा और अजंता के मध्य में प्रवाहित होती है। ये बात आपको याद रखना, ठीक है। फिर यहाँ पर आपको एक देखने को मिलेगी रेंज यहाँ पर, तो इसको हम बोलते हैं सतमला, ठीक है, अजंता सबसे उत्तर में है, उसके नीचे क्या है, सतमला है, ठीक है। फिर यहां पर आप देखेंगे इस प्रकार से तो आपको एक बालाघाट रेंज देखने को मिलेगी और यहां पर आपको एक और हरिश्चंद्र, हरिश्चंद्र रेंज देखने को मिलेगी, ठीक है। अजंता हो गया, ठीक है, सतमला हो गया, बालाघाट हो गया और हरिश्चंद्र। यहां पर मैंने इसलिए नहीं बनाया, थोड़ा सा यहाँ पे कंजेस्टेड हो रहा था इसलिए मैंने अलग से बना दिया, ठीक है। <clears throat> वहां पर जगह ही नहीं थी। और यहाँ पर ही आपको महाबलेश्वर देखने को मिलेगा, महाबलेश्वर देखने को मिलेगा। क्लियर है? तो बस इसका भी क्या उत्तर से दक्षिण की ओर सिविल सर्विसेज जैसे एग्जाम में पूछ सकते हैं। तो अजंता, सतमला, बालाघाट और हरिश्चंद्र, ठीक है, ये रेंजेस हो गई। यहाँ कुछ मैंने माउंटेन पीक्स बता दिए, थालघाट और दो भोरघाट, तो ये दो पासेस बता दिए, ठीक है। तो ये चीजें कुछ आपको याद रखनी है, काफी ज्यादा महत्वपूर्ण है। चलिए, तो ये बच्चों महाराष्ट्र वाले रीजन में इसकी कंप्लीट हमने मैपिंग को डिस्कस कर लिया। अब हम चलते हैं कर्नाटक वाले रीजन में, ठीक है। कर्नाटक वाले रीजन में हम चलते हैं। यहां पर कर्नाटक राज्य है, ठीक है, बीच में कर्नाटक राज्य है, तो यहां पर हम बना लेते हैं। ये western ghat हो गया। अब कर्नाटक में यदि आप देखेंगे तो आपको एक हिल्स याद रखनी है यहां पर, यहां पर मैं बता देता हूं, <clears throat> बाबा बुदन हिल्स या फिर बाबा बुदन की पहाड़ियां, ठीक है। ये कहां आता है? तो चिकमंगलूर, चिकमंगलूर जिले के अंतर्गत आता है, ठीक है। यहां एक और हिल्स देखने को मिलेंगी, यहां पर एक और हिल्स आपको देखने को मिलेंगी, कुंद्रेमुख, कुंद्रेमुख हिल्स आपको देखने को मिलेंगी, ठीक है। अब जो बाबा बुदन की हिल्स हैं बच्चों, ये किस लिए जानी जाती हैं? तो ये दो चीजों के लिए जानी जाती है, एक तो कॉफी उत्पादन के लिए, है ना, और एक जानी जाती है लोहे के लिए, आयरन ओर के लिए, है ना। लोहे के उत्पादन के लिए और कॉफी के लिए जानी जाती है, खासतौर पर कॉफी के लिए जानी जाती है, ठीक है। अब जो इसका नाम पड़ा है बाबा बुदन, ठीक है, ये एक सूफी संत थे जो कि सऊदी अरब से आए थे बहुत प्राचीन समय में, और <clears throat> कॉफी के कुछ बीज लाए थे सऊदी अरब से, और उन्होंने ही यहाँ पर कॉफी के कुछ पौधों को रोपा था, वहां से ही यहाँ पर कॉफी की फसल आई है, ठीक है। तो याद रखना है, <clears throat> कॉफी अच्छी गुणवत्ता की यहाँ पर कॉफी होती है। कर्नाटक कॉफी के उत्पादन में भी ऊपर आता है, ठीक है। <clears throat> इसके अलावा लोहे के उत्पादन के लिए ये हिल्स जानी जाती हैं। अब इसी रेंज के आसपास या फिर मेन रेंज यही है, एक छोटी हिल्स कोई और है, तो वहां पर सबसे ऊंची चोटी है मुल्यानगिरी, है ना, मुल्यानगिरी।
ये यहाँ पर सबसे ऊंची चोटी है कर्नाटक के अंतर्गत, ये आपको याद रखना है। लगभग 1925 मीटर इसकी ऊंचाई है। कितनी है? 1925 मीटर इसकी हाइट है, है ना। तो याद रखना बाबा बुदन हिल्स कहाँ पर है? कर्नाटक राज्य में है, western ghat का ही हिस्सा है। कॉफी और लोहे उत्पादन के लिए जानी जाती है, चिकमंगलूर जिले के अंतर्गत आती है। इसी के अंतर्गत मुलियानगिरी भी आती है, 1925 मीटर इसकी हाइट। कुंद्रेमुख एक और हिल्स है यहाँ पर, जो कि खासतौर पर उच्च गुणवत्ता का जो लोहा होता है, लोहे के लिए, आयरन ओर के लिए जानी जाती है। और जो उच्च गुणवत्ता का, उच्च गुणवत्ता के जो लो, लोहा होता है, आयरन ओर होता है, उसके लिए कुंद्रेमुख जाना जाता है। क्या है? उच्च गुणवत्ता के लोहे के लिए जाना जाता है, ठीक है। अब यहां से जो बच्चों लोहा निकाला जाता है, तो यहां पर एक पोर्ट है, मंगलोर पोर्ट, कर्नाटक के अंतर्गत ही मंगलूर या फिर मंगलोर पोर्ट है। <clears throat> तो यहां से जापान को जो भी लोहा निकाला जाता है, ये जापान को निर्यात किया जाता है, ठीक है। अब देखिए जापान जो है ये हमारा मित्र देश है, मित्र कंट्री है, काफी अच्छा दोस्त है, हमेशा हमें मदद करता है, ठीक है। तो यहाँ से हम क्या आयरन ओर भेजते हैं मंगलोर पोर्ट से जापान को, ठीक है। ये बात भी आपको याद रखनी है। तो इतनी चीजें याद रखिएगा। इसके अलावा एक कुरुंजी नाम का फूल होता है, है ना, कुरुंजी, कुरंजी या फिर कुरुंजी नाम का फूल होता है, जो हर 10 वर्ष या फिर 12 वर्ष में फूल खिलता है ये, ठीक है। लगभग 10 वर्ष में फूलता है, है ना, कहीं कहीं 10 मिलता है, कहीं 12 लिखा मिलता है, 10 वर्ष कर लीजिए इसको। तो कुरुंजी नाम का जो ये फूल है, यहाँ पर बाबा बुदन की पहाड़ियों के आसपास, अभी हम नीलगिरी पढ़ेंगे, नीलगिरी के आसपास हमें देखने को मिलता है। तो कर्नाटक के अंतर्गत, western ghat के अंतर्गत ये कुछ चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। चलिए आगे सबसे महत्वपूर्ण जो है वो हम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। ये दक्षिण वाला हिस्सा, ठीक है, ये साउथ वाला हिस्सा मैंने आपको बनाया है, मतलब कुछ कर्नाटक का, यहाँ केरल है और यहाँ तमिलनाडु है, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको एक याद रखना है नीलगिरी, है ना। ये जो पर्वत मैंने आपको यहाँ पर बना के बताया, इसको हम बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको हम, नीलगिरी, ठीक है। अब जो नीलगिरी पर्वत है बच्चों, ये पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट के मिलन स्थल पर है, ठीक है। और तीन राज्यों के अंतर्गत ये देखने को मिलता है, एक तो केरल राज्य, एक तो कर्नाटक राज्य और एक तो तमिलनाडु राज्य, है ना। यहाँ पर इस प्रकार से तमिलनाडु राज्य है, केरल है और कर्नाटक है। तो तीनों राज्य की बॉर्डर पर नीलगिरी माउंटेन हमें देखने को मिलता है। इसके अलावा नीलगिरी के आसपास का जो क्षेत्र है, इसको बायोस्फीयर रिजर्व भी घोषित किया गया है, ठीक है। जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र भी घोषित किया गया है और भारत का पहला, इंडिया का फर्स्ट बायोस्फीयर रिजर्व है ये, है ना। 1985-86 में इसको बायोस्फीयर रिजर्व घोषित किया गया था और लगभग 10 नेशनल पार्क इसके अंतर्गत आते हैं।
दस नेशनल पार्क और भी बहुत सारे वन्यजीव अभ्यारण्य आते हैं, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा बायोडाइवर्सिटी के हिसाब से बहुत ही महत्वपूर्ण क्षेत्र है, बहुत ही नए नए प्रकार, बहुत ही अलग अलग प्रकार की यहाँ पर वनस्पतियां और जीव जंतु, एंडेमिक स्पीसीज वगैरह यहाँ पर पाई जाती हैं, वनस्पतियां यहाँ पर पाई जाती हैं, ठीक है। तो याद रखिएगा नीलगिरी के बारे में। नीलगिरी की सबसे ऊंची जो चोटी है उसको हम बोलते हैं डोडावेट्टा, ठीक है, छब्बीस सौ छत्तीस मीटर इसकी ऊंचाई है। डोडावेट्टा नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, है ना, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, लिख लेना, है ना, मैं यहाँ पर लिख नहीं रहा हूं, नीलगिरी के बारे में ही बता रहा हूं। और <clears throat> दक्षिण भारत की, प्रायद्वीपीय भारत की, है ना, पीपी लिख रहा हूं यहाँ पर, प्रायद्वीपीय भारत की सेकेंड हाईएस्ट माउंटेन पीक है। मतलब जो ये पूरा दक्षिण भारत है हमारा, प्रायद्वीपीय भारत है, उसकी सेकेंड हाईएस्ट माउंटेन पीक है और नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है डोडावेट्टा। <clears throat> इतना याद रखिएगा, बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, ठीक है। अब इसी नीलगिरी माउंटेन में जो तमिलनाडु <clears throat> वाला रीजन है, यहां पर आपको ऊटी हिल स्टेशन भी देखने को मिलेगा, ठीक है। कहां पर? तमिलनाडु में ऊटी हिल स्टेशन देखने को मिलेगा, जिसको हम ऊट कमंडलम हिल स्टेशन भी बोलते हैं, ऊटी हिल स्टेशन भी बोलते हैं, तो याद रखिएगा, ठीक है। तो इतना बहुत है, सफिशियंट है। और कुरुंजी नाम का फूल यहां पर भी देखने को मिलता है, ठीक है। कुरंजी, कुरुंजी नाम का जो फूल है जो प्रत्येक दस वर्ष के पश्चात फूलता है, वो आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, ठीक है। <clears throat> इतनी चीजें याद रखिएगा। यहां पर जो दक्षिणतम पहाड़ियां हैं बच्चों, इसको हम बोलते हैं कार्डेमम की पहाड़ियां, कार्डेमम हिल्स या फिर इलायची कार्डेमम हिल्स इसको हम बोलते हैं। दक्षिणतम हिल्स हैं ये केरल और तमिलनाडु, कहां पर? केरल प्लस तमिलनाडु राज्य में हमें देखने को मिलती है, ठीक है। इलायची कार्डेमम की पहाड़ियां दक्षिणतम पहाड़ियां हैं हमारे भारत में, या फिर western ghat की दक्षिणतम पहाड़ियां हैं, केरल और तमिलनाडु राज्य में देखने को मिलती हैं। यहां पर आप देखेंगे इस प्रकार से तमिलनाडु राज्य में आपको पालनी की पहाड़ियां देखने को मिलेंगी, पालनी हिल्स देखने को मिलेंगी। कौन सी हिल्स? पालनी हिल्स देखने को मिलेंगी। और यहां पर एक हिल स्टेशन है Kodaikanal, Kodaikanal hill station. Hill station समझते हैं ना, हिल स्टेशन मतलब क्या होता है कि खासतौर पर हमारे भारत, हमारा जो भारत है ये गर्म देश माना जाता है ना, दस महीने लगभग यहाँ पर गर्मी रहती है, नौ महीने दस महीने गर्मी रहती है, खासतौर पर दक्षिण भारत में तो और ज़्यादा रहती है। <clears throat> तो जितने भी ये हिल स्टेशन होते हैं यहाँ पर लोग खासतौर पर घूमने जाते हैं ना, थोड़ा ठंडा रीजन होता है पहाड़ों में, पहाड़ों की खूबसूरती देखने लोग जाते हैं, ठीक है। तो कोडाईकनाल हो गया, ऊटी हो गया, ऐसे बहुत सारे हिल स्टेशन है, ठीक है। इसी प्रकार से यहाँ पर एक और हिल्स आपको देखने को मिलेगी जिसको हम बोलते हैं अन्नामलाई की पहाड़ियां, अन्ना मलाई हिल्स या फिर अन्नामलाई की पहाड़ियां। और इसी की सबसे ऊंची चोटी है अनाईमुडी। अनाईमुडी अन्नामलाई पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी हाइट कितनी है तो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर है। ये सारी चीजें आप नोट डाउन करते जाइए, जो भी मैं बता रहा हूँ ये एग्जाम में आई हुई चीजें हैं और यहाँ से ही क्वेश्चन बार बार रिपीट होते हैं, ठीक है। अब अन्नामलाई की पहाड़ियां किन किन राज्यों में है तो अन्नामलाई की पहाड़ियां केरल और तमिलनाडु राज्य में फैली हुई हैं, दोनों की बॉर्डर पर। पालनी की पहाड़ियां कहाँ हैं तो पालनी की पहाड़ियां सिर्फ और सिर्फ तमिलनाडु में है। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं कि पालनी की पहाड़ियां किन राज्यों में हैं, इलायची की पहाड़ियां किन राज्यों में हैं, अन्नामलाई की पहाड़ियां किन राज्यों में हैं, नीलगिरी पर्वत किन किन राज्यों में है, ठीक है। तो इलायची कार्डेमम केरल तमिलनाडु में है, अन्नामलाई की पहाड़ियां केरल तमिलनाडु में है, पालनी की पहाड़ियां सिर्फ केरल में है, नीलगिरी पर्वत तीन राज्यों में है, कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु, ठीक है। बहुत क्वेश्चन यहां से आते हैं, तो ये इतनी चीजें याद रखना है, ठीक है। अब छब्बीस सौ पंचानवे अनाईमुडी ये दक्षिण भारत की, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। हाईएस्ट माउंटेन पीक है दक्षिण भारत की या फिर प्रायद्वीपीय भारत की, है ना। और दूसरी कौन सी है, डोडाबेट्टा है। <clears throat> क्लियर है। तो ये दक्षिण भारत के जो तीन राज्य हैं इनके भी मैंने आपको western ghat की मैपिंग डिस्कस करा दी, तो ये बहुत महत्वपूर्ण है। अब यहां पर कुछ दर्रे भी देखने को मिलते हैं। नीलगिरी पर्वत के दक्षिण में एक दर्रा देखने को मिलता है, यहां पर एक पास देखने को मिलता है, ठीक है। क्या नाम है इसका, पालघाट गैप, है ना। नीलगिरी के दक्षिण में और अन्नामलाई के उत्तर में एक पालघाट गैप देखने को मिलता है, जो पलक्कड़ को, यहां पर क्या है, पलक्कड़, पलक्कड़ को किससे जोड़ता है, तमिलनाडु के कोयम्बटूर से, है ना। यहां पर कोयम्बटूर देखने को मिलेगा, कोयम्बटूर, ठीक है। पलक्कड़ को कोयम्बटूर से जोड़ता है पालघाट गैप, ठीक है। तो ये याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। यहां पर किसके, नीलगिरी के दक्षिण में अन्नामलाई के ऊपर। और एक और गैप आपको देखने को मिलेगा सिनकोट, है ना। सिनकोट आपको यहां पर देखने को मिलेगा, यहां पर बना देता हूं मैं सिनकोट, ठीक है। सिनकोट दर्रा ये किसको आपस में जोड़ता है, तो सिनकोट गैप जो है तिरु तिरुवनंतपुरम, है ना, तिरुअनंतपुरम को मदुरई से, इसी के दक्षिण में है, मदुरई से आपस में कनेक्ट करता है, है ना। इसी के दक्षिण में एक सिनकोट दर्रा देखने को मिलेगा। तो ये चार दर्रे मैंने आपको बताया, ये भी आपको याद रख लेना है, दो दक्षिण में और दो उत्तर में, ठीक है। इसके अलावा यदि आप पूरे western ghat में देखेंगे बच्चों तो यहाँ पर 200 से 700 सेंटीमीटर वर्षा देखने को मिलती है। एवरेज यदि आप देखेंगे तो लगभग 200-250 सेंटीमीटर होती है, ये एवरेज वर्षा है, है ना, पूरे western ghat में। लेकिन कहीं कहीं 700-500 सेंटीमीटर भी वर्षा होती है। यही रीजन है कि यहाँ पर आपको सदाबहार वन, सदाबहार वन, एवरग्रीन फॉरेस्ट देखने को मिलते हैं। यही रीजन है कि ये जैव विविधता के हॉटस्पॉट है। अब होता क्या है, ठीक है, ये western ghat है, आपको पता है दक्षिण पूर्वी जो मानसूनी पवनें आती हैं इस प्रकार से आती हैं, western ghat से टकराती हैं और इस रीजन में, है ना, जैसे ये पर्वत हो गया, यहाँ से हवाएं आएंगी इस प्रकार से, इसके सहारे ऊपर चलेंगी, इनमें संघनन होगा, बादल बनेंगे और यहाँ पर वर्षा होगी, यहाँ पर वर्षा होगी। तो इस रीजन में बहुत वर्षा होती है, ठीक है। ये वाला जो रीजन है इस रीजन में बहुत वर्षा होती है, खासतौर पर दक्षिण वाले रीजन में तो बहुत ज्यादा वर्षा होती है, ठीक है। तो वर्षा ज्यादा होगी तो वन ज्यादा होंगे, वन ज्यादा होंगे तो जीव जंतु ज्यादा होंगे, वनस्पतियां ज्यादा होंगी, तो यहाँ इस प्रकार से जैव विविधता का ये हॉटस्पॉट बन जाता है। और यहाँ पर लगभग 1500 से अधिक वनस्पतियों की प्रजाति देखने को मिलती हैं। बहुत सारी एंडेमिक प्रजातियां यहाँ पर देखने को मिलती हैं। स्थानिक प्रजाति, स्थानिक स्थानिक प्रजाति क्या होती है? ऐसी प्रजाति जो और कहीं नहीं मिलती, वो आपको यहाँ पर इन रीजन में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ये सारे इसकी विशेषताएं हैं, आपको याद रखना है। सारी चीजें मैंने आपको इसकी डिस्कस करा दी हैं, फॉर्मेशन से लेकर के इसकी लोकेशन से लेकर के महत्वपूर्ण मैपिंग से लेकर के हर एक चीज मैंने यहाँ पर आपको डिस्कस करा दी है, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको याद रखनी है, ठीक है। अब इसकी जो पीडीएफ है मैं आपको फ्री में टेलीग्राम में अवेलेबल करा दूंगा, तो वो आप देख लेना, ठीक है। I think आपको सारी चीजें अच्छे से यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। चलिए कुछ क्वेश्चन हम डिस्कस कर लेते हैं यहाँ पर। पहला क्वेश्चन है, नीलगिरी पर्वत का विस्तार किन राज्यों में हमें देखने को मिलता है? तो कर्नाटक में, केरल में और तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश में नहीं मिलता। तो 1, 2 और 3 इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी या फिर प्रायद्वीपीय भारत की सबसे ऊंची चोटी अनाईमुडी है, 2695 मीटर इसकी ऊंचाई है। और ये कहाँ देखने को मिलती है? तो ये हमें कहाँ देखने को मिलती है? अन्नामलाई की पहाड़ियों पर देखने को मिलती है। डोडाबेट्टा जो है ये कहाँ पर है? तो ये नीलगिरी की, नीलगिरी की सबसे ऊंची चोटी है, 2636। धूपगढ़ एक हिल स्टेशन है, आप देखेंगे मध्य प्रदेश में आपको देखने को मिलेगा। पचमढ़ी हिल स्टेशन है, उसमें धूपगढ़ सबसे ऊंची चोटी है महादेव पर्वत की, और महेंद्रगिरी उड़ीसा में ईस्टर्न घाट की सबसे ऊंची चोटी है। <clears throat> भारत का प्रथम जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र नीलगिरी जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र है, भारत का पहला है, तो याद रखिएगा बहुत ही महत्वपूर्ण है। पश्चिमी घाट पर्वत की लंबाई लगभग 1600 किलोमीटर है। आफ्टर हिमालय या फिर हिमालय के बाद सबसे लंबी सतत अवस्था में स्थित पर्वत है, कंटिन्यूएशन में ये स्थित है। कार्डेमम की पहाड़ियां कहाँ अवस्थित हैं? तो जो इलायची कार्डेमम की पहाड़ियां हैं ये केरल और तमिलनाडु में स्थित हैं, तो तमिलनाडु और केरल। तो ये कुछ क्वेश्चन भी मैंने आपको डिस्कस करा दिए हैं, सिंपल सिंपल टाइप के, लेकिन हर एक दृष्टिकोण से मैंने ये पूरा टॉपिक आपको कंप्लीट करा दिया है। I think आपको चीजें समझ में आई होंगी। तो लेक्चर कैसा लगा? यदि आप और कोई लेक्चर ज्योग्राफी का चाहते हैं, चाहे वो सिविल सर्विसेज की आप तैयारी कर रहे हो या फिर वनडे की तैयारी कर रहे हो, तो आप कमेंट बॉक्स में बताइए। ऐसा कोई लेक्चर होता है तो मैं जरूर उसको कवर करूंगा। तो वीडियो लेक्चर कैसा लगा कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। इसकी पीडीएफ आप टेलीग्राम से डाउनलोड कर लेना, वहां पर फ्री पे आपको मिल जाएंगी। तो फिलहाल आज के लेक्चर में इतना ही, मिलेंगे अगले बेहतर लेक्चर में। तब तक अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।